आज मैं शेयर करने वाली हूँ पास्ता की ऐसी रेसिपी जिसे आप मैगी से भी ज़्यादा जल्दी बना सकते हैं। तो सुनकर आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा, बट ये रियल है। हाय एवरीवन, Cooking Special में आपका स्वागत है। Welcome to my channel cooking special. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुकर में पास्ता बनाने की रेसिपी। तो अक्सर आप पास्ता को बॉईल करते हैं, सब्जियों को अलग से पकाते हैं और फिर पास्ता को छानते हैं छलनी में और फिर पास्ता को तड़का लगाते हैं सब्जियों के साथ। बट जो आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इजी तरीके से, अगर आपको कुछ पाँच मिनटों में अगर आप पास्ता खाने का मन कर रहा है और जल्दी से आप बनाना चाहते हैं या टाइम की प्रॉब्लम है और पास्ता आप बनाकर खाना चाहते हैं, टिफिन में पैक करना चाहते हैं, तो आप जल्दी से पास्ता बना के पैक कर सकते हैं। तो ये रेसिपी आप ही के लिए है अगर आप मिनटों में कुछ टेस्टी एंड स्पाइसी सा बनाकर खाना चाहते हैं। तो ये देखिए, दिखने में भी लाजवाब और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। तो इस रेसिपी को आप देखिएगा तब आपको पता चल जाएगा कितना टेस्टी पास्ता हमने मैगी से भी ज़्यादा जल्दी बनाकर तैयार किया है। पास्ता को मैगी से भी ज़्यादा जल्दी बिना पास्ता को उबाले कुकर में आप कैसे बना सकते हैं। जैसे पास्ता को बॉईल करते हैं, फिर पास्ता को छानते हैं तो 10 मिनट आपके लग जाते हैं और पास्ता को फिर सब्जियों के साथ आप तड़का लगाते हैं। तो इस सारे झंझट से अगर आप बचना चाहते हैं, एक साथ 5 minute mein pasta बिना बॉईल करके बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है। ये मैंने पास्ता लिया है। पास्ता आप कोई सी शेप का ले सकते हैं। ये देखिए, मतलब सर्कल से शेप का लिया है। तो जैसे मैक्रोनी है, पास्ता है, कोई भी शेप में बहुत तरह के आते हैं पास्ता बाजार में, तो आप पास्ता ले लीजिए। एक बाउल मैंने पास्ता लिया है। ये कुछ वेजिटेबल्स ली हैं, जो आप पास्ता में वेजिटेबल्स डालना चाहते हैं ना, वो वेजिटेबल्स आप ले सकते हैं। आज मैं आपको कुकर में पास्ता बनाने की रेसिपी जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, रियली में यकीन मानिए मैगी से भी ज़्यादा जल्दी बनेगी। मैगी को आप कह देते हैं 5 मिनट में मैगी, मैगी भी टाइम लेगी बट ये टाइम नहीं लेगा। ये मैंने वेजिटेबल्स ली है, जैसे मैंने टमाटो केचप लिया है और हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई, और ये मैंने मेयोनीज लिया है, ये मैंने शिमला मिर्च ली है, प्याज लिया है और टमाटर लिया है। जो भी वेजिटेबल्स आप जो भी पास्ता में डालना चाहते हैं आप टेस्ट अकॉर्डिंग जैसे पास्ता बनाते हैं ना, चीज़ वगैरह डालना चाहते हैं या फिर आप जैसे भी आप पास्ता बनाते हैं ना, तो सेम इसी प्रोसेस से आप पास्ता बना सकते हैं। कुकर में पास्ता बनाने के लिए कुकर ले लिया है, इसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल देंगे। मस्टर्ड ऑयल, जो भी आप खाने वाला ऑयल है वो ले सकते हैं। तो ऑयल को थोड़ा गर्म करेंगे। जैसे आप जो भी वेजिटेबल्स आप डालना चाहते हैं, तो मैंने राई डाल रही हूँ। सबसे पहले जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो राई डाल देंगे। आप जीरा डालना चाहते हो तो जीरा भी डाल सकते हैं, बट मैंने राई डाली है। ये जो बारीक कटी लहसुन है और हरी मिर्च मैं डाल रही हूँ। कोई भी चीज़ आप अपनी मर्ज़ी से ऐड भी कर सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं। कटे प्याज डाल रही हूँ और टमाटो डालूंगी और साथ में मैंने जो शिमला मिर्च ली थी वो ली थी। अगर आप मिनटों में जैसे पास्ता बनाना चाहते हैं ना, अगर आपका पास्ता खाने का मन कर रहा है और आपके पास टाइम की प्रॉब्लम है तो, तो आप इस तरह से पास्ता बना सकते हैं। स्पाइसेस ऐड करेंगे तो मैंने धनिया पाउडर डाला है, एक चम्मच मैंने नमक डाल दिया, चम्मच मैंने हल्दी डाल दी। हल्दी थोड़ा कम ही रखिएगा। मैंने पाउडर, नमक, धनिया और जो भी स्पाइसेस आप डालना चाहते हैं ना पास्ता में डालते हैं, ऑर्गेनो डालते हैं, चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं, चिली फ्लेक्स ऑर्गेनो वगैरह। आपको स्पाइसेस डालनी हैं, सब्जियां डालनी हैं, वो डाल सकते हैं। और साथ में मैं आज इसमें केचप भी डाल रही हूँ। जो भी आप डालेंगे ना सब एक साथ डाल दीजिए और ला देंगे, मिक्स कर देंगे। सेम वही प्रोसेस है जैसे हम पास्ता बनाते हैं। मेयोनीज डाल देंगे, केचप डाल देंगे, चिली सॉस है वो डाल दीजिए, जो भी आप सब्जियां हैं वो सब डाल दीजिए और मिक्स कर दीजिए। और साथ में इसमें डाल देंगे ये सोया सॉस ली है मैंने पास्ता में डालने के लिए, एक बड़ा चम एक छोटा चम्मच है, छोटा चम्मच सोया डाल दी, मेयोनीज डाल दिया, केचप डाल दिया और सब्जियां डाल दी। और अब इसमें डाल देंगे पास्ता। पास्ता को हमने जो भी आप शेप का पास्ता लेना चाहते हैं ना वो डाल दीजिए, मैक्रोनी भी डाल सकते हैं। जितना पास्ता लिया था ना उतना ही पानी हम इसमें डालेंगे। पानी आप बिल्कुल भी ज़्यादा मत डालिए, पास्ता पानी को एब्जॉर्ब करेगा, बस पास्ता हमारा पकना चाहिए उतना ही पानी इसमें डाल देंगे। और इसी बीच में अगर आप चीज़ डालना चाहते हैं तो चीज़ भी डाल सकते हैं। और ये देखिए पास्ता में मैंने पानी डाल दिया है। एक बाउल मेरा पास्ता था, एक बाउल मैंने पानी डाला है। पानी को जैसे पास्ता को अच्छी तरह से मिला के और जो कुकर की जो लीड है वो लगा देंगे, कुकर को बंद कर देंगे। दो विसल इसमें दिलाएंगे और आपको प्रेशर जैसे निकालना नहीं है, इसको छोड़ देना। दो विसल दिला देंगे पास्ता को। कुकर को दो विसल दिलाने के बाद दो सीटी आने तक इसे पकाएंगे। गैस को आप हाई रखिएगा, हाई रख के दो विसल दिला देंगे। और दो विसल लगाने के बाद कुकर को खोलेंगे नहीं, बंद रहने देंगे। ये देखिए दो विसल मैंने दिला दी थी, कुकर मैंने खोला नहीं है। तो एक्स्ट्रा पानी है या पास्ता आपका पका नहीं है तो वो पक जाएगा। अब मैं आपको कुकर खोल के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए पास्ता कितना अच्छा बना है और पानी भी एकदम परफेक्ट रहा है। कुकर में दो विसल दिलाने के बाद आप छोड़ दीजिए और जब प्रेशर रिलीज हो जाएगा तब कुकर का ढक्कन खोलिए, तब पास्ता आपका बिल्कुल सही बनेगा। और पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालना, जितना आपने पास्ता लिया है ना उतना ही पानी इसमें जाएगा। ज़्यादा पानी डालेंगे तो आपका जो पास्ता है वो मतलब बहुत ज़्यादा पानी वाला बनेगा और ऐसे इस तरह से नहीं बनेगा। तो ये देखिए पास्ता कितना अच्छा बना है, मैगी से भी ज़्यादा जल्दी बनेगा, गारंटी है। दो विसल आने में कितना टाइम लगता है ये तो आपको पता ही है। तो दो विसल आने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ये जो पास्ता है वो परफेक्ट कुक हुआ है, ना तो ओवर कुक हुआ है ना ही कम हुआ है। पास्ता कुकर में बनकर तैयार हुआ है, वो भी मिनटों में। तो कैसी लगी आपको पास्ता की ये कुकर वाली रेसिपी? अगर आपको ये प्रेशर कुकर वाली रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। और इसी तरह की यूज़फुल टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बेल आइकन को तो प्रेस कर ही दीजिए। और इतनी प्यारी टेस्टी सी रेसिपी के लिए लाइक तो बनता है, लाइक कीजिए।
की टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।
Bye, take care, thanks for watching.